नमस्कार दोस्तों, REET सामाजिक अध्ययन एनसीईआरटी प्लस आरबीएसई के पैटर्न पर आधारित हम कक्षा छः से बारह जो सामाजिक अध्ययन का पार्ट है उसी के अकॉर्डिंग हम है जो रीट लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के लिए प्रश्नोत्तरी लेकर आए हैं दोस्तों, जिसके अंदर आज हमारी जो क्लास रहने वाली है वो रहने वाली है rajasthan ki hastkala की। राजस्थान हस्तकला से रिलेटेड आज की इस क्लास के अंदर हम टॉप पचासी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो देखने वाले हैं, इसलिए अंत तक सभी साथी बने रहें। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें। राजस्थान कला संस्कृति की अन्य क्लासें अटेंड करना चाहते हैं अगर आप REET के लिए तो प्लेलिस्ट के अंदर जाकर आप अटेंड कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है मित्रों, राजस्थान में मूर्ति कला के लिए कौन सा शहर विख्यात है? पहला क्वेश्चन है जो पूछा जा रहा है जिसके अंदर की राजस्थान में कला संस्कृति सॉरी राजस्थान में मूर्ति कला के लिए कौन सा शहर विख्यात है जहां पर संगमरमर की विश्व प्रसिद्ध मूर्तियां बनाई जाती है? वो जगह है आपकी जयपुर दोस्तों। कौन सी जगह है? जयपुर। ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, डूंगरशाही ओढ़निया है जो कहां की प्रसिद्ध है? यह भी अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। डूंगरशाही ओढ़निया कहां की प्रसिद्ध है? डूंगरशाही ओढ़निया है आपके जोधपुर की प्रसिद्ध। ऑप्शन ब यहां पे सही रहेगा। मित्रों पचासी जो ये क्वेश्चन है आपके, अगर हस्तकला के आपको ये टॉपिक है या क्वेश्चन चाहिए तो ये पचासी परसेंट आप देख लीजिए, बहुत है आपके लिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, कपड़े पर चित्रांकन को राजस्थान में क्या कहते हैं? कपड़े पर जो चित्रांकन कहा जाता है तो आपने पढ़ी होगी देवनारायण जी की फड़, पाबू जी की फड़, ये तो कपड़े पर चित्रांकन को कहा जाता है राजस्थान के अंदर या राजस्थानी में फड़ कहा जाता है। नेक्स्ट यहां पे सही ऑप्शन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर चार है, सबसे लोकप्रिय फड़ है, तो सबसे लोकप्रिय फड़ किनकी है? पाबू जी, रामदेव जी, तेजा जी या बेंसासुर? सबसे लोकप्रिय फड़ है पाबू जी की दोस्तों। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल कट की पोट्री कहां की प्रसिद्ध है? डबल कट की पोट्री है जो कहां की प्रसिद्ध है मित्रों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के अंदर ये, और कहां की है? अलवर की है। ऑप्शन बी यहां पे रहेगा आपका सही। क्वेश्चन नंबर छह में चलिए, यह बता दीजिए, ये तो आपने बहुत बार पढ़ा है, दाबू प्रिंट कहां की प्रसिद्ध है? दाबू प्रिंट कहां की प्रसिद्ध है मित्रों? चार ऑप्शन, अकोला, मोलेला, प्रतापगढ़, हरजी। कहां की है? अकोला की। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थेवा कला के लिए प्रसिद्ध स्थान बताइए मित्रों।
थेवा कला के लिए बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, उदयपुर, इनमें से थेवा कला के लिए प्रसिद्ध स्थान आपको बताना है कौन सा है? प्रतापगढ़ है थेवा कला के लिए। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, लाख की चूड़ियों, लाख से बनी चूड़ियों को कहते हैं, क्या कहते हैं? मुक्का, मोकड़ी, मलीर, मोणक। लाख से बनी हुई जो चूड़ियां होती है, लाख की चूड़ियां, उनको मोकड़ी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोकड़ी। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, सुनहरी टेरिकोटा के लिए प्रसिद्ध स्थान बताइए। सुनहरी टेरिकोटा के लिए प्रसिद्ध जैसलमेर, कोटा, जोधपुर, बीकानेर। टेरिकोटा और वो भी सुनहरी के लिए है आपका बीकानेर, प्रसिद्ध स्थान बीकानेर है। ऑप्शन द यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, सभी साथियों का सही होगा। पापड़ भुजिया के लिए प्रसिद्ध स्थान है, पापड़ भुजिया के लिए प्रसिद्ध स्थान बीकानेर आपका, सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कठपुतली की जन्मभूमि है, यह भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपके लिए। कठपुतली की जन्मभूमि कौन सा राज्य को माना जाता है मित्रों? किसको माना जाता है? राजस्थान को माना जाता है। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, बराड़ी किस जनजाति की लोक देवी है? बात हो रही है यहाँ पे बराड़ी की कि बराड़ी है वो किस जनजाति की लोक देवी है, किनकी है? बराड़ी से भील, सही रहेगा सही ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर तेरह आप अटेंड कीजिए, पोमचा किस स्थान का प्रसिद्ध है? कमेंट करना है, आपको समय दिया जा रहा है पर्याप्त। उदयपुर, जयपुर, जोधपुर या कोटा? पोमचा कहां का प्रसिद्ध है? कमेंट कीजिए। पोमचा है आपके जयपुर का प्रसिद्ध, वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, मोटड़ा वेशभूषा के कौन से प्रकार के अंतर्गत आता है? मोटड़ा, मोटड़ा किसमें आता है? चुनड़ी है, साड़ी है, ओढ़नी है या घाघरा है? मोटड़ा क्या होता है? मोटड़ा ओढ़नी होती है दोस्तों। सही ऑप्शन सही रहेगा। ले रहे आपस में काट रही हो। आगे चलिए, रामदला व करसनदला की फड़ का वाचन राजस्थान में सर्वाधिक किस क्षेत्र में होता है? तो रामलला करसन लल्ला की जो फड़ है उसका वाचन राजस्थान में सर्वाधिक किस क्षेत्र में होता है? किसमें होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाड़ा वालू शासक, हाड़ू का शासक था हाड़ौती में, तो हाड़ौती में ही होता है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, जरी की साड़ियों के लिए राजस्थान का कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? जरी की साड़ियों के लिए जैसलमेर, जोधपुर, सीकर या बीकानेर। जरी की साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है जैसलमेर आपका ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, अजरक प्रिंट के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? अजरक प्रिंट कहां पर है मित्रों?
कहां प्रसिद्ध है अजरक प्रिंट? कहां, किस जिले की प्रसिद्ध है? बाड़मेर की। ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, ये सिंपल क्वेश्चन आपके लिए। लप्पा, लप्पी, किरण, बांकड़ी व मुकेश, ये सभी है क्या? कमेंट कीजिए क्या है ये? दुल्हन की साड़ियां, गोटे के प्रकार, एक रीति रिवाज या मोट की किस्में? ये गोटे के प्रकार है। ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, खेल का सामान सर्वाधिक कहां बनता है? सिंपल क्वेश्चन, खेल का सामान सर्वाधिक कहां पर बनता है? हनुमानगढ़ में बनता है। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, सावन का हरा व मोतचूर का पीला किस स्थान का प्रसिद्ध है? सावन का हरा व मोतचूर का जो पीला है वो कहां का प्रसिद्ध है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के अंदर। नागौर का प्रसिद्ध है। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आप अटेंड कीजिए, राजस्थान का कौन सा स्थान है जो उस्ताकला के लिए प्रसिद्ध है? तो बताइए उस्ताकला के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? उस्ताकला कहां पे शुरुआत? दिल्ली से आई थी बीकानेर, तो बीकानेर प्रसिद्ध है। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, दरी निर्माण के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है। दरी निर्माण के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध टोंक, पुष्कर, जयपुर, उदयपुर। टोंक दोस्तों, ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आ रहा है आपके सामने, तेईस है, तोड़ियो यानी ऊंट का बच्चा, ऊंट के बच्चे के जो मुलायम बाल होते हैं, मुलायम बातू बालू के सूतू के साथ धागा मिलाकर जो बढ़िया कपड़ा तैयार किया जाता है वो क्या कहलाता है? नमदा, लुगड़ी, बाखला या आसन। ये अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। बाखला कहलाता है वो। सही ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 अटेंड कीजिए, राजस्थान में कहां पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? तो मीनाकारी गहने कहां पर बनाए जाते हैं बताइए? जयपुर। कहां पर? जयपुर के अंदर। ऑप्शन है यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25, अजरक छपाई कपड़े के दोनों ओर छापना किस स्थान की विशेषता है? जो अजरक छपाई है कपड़े के दोनों ओर छापी जाती है, कहां पर? कहां पर छापी जाती है? अजरक प्रिंट में, बाड़मेर के अंदर। सही है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए आपका 26 है, महिलाओं की ओढ़नी जो पोमचा है उसका रंग कैसा होता है? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है आपके लिए। पोमचा पै और रंग भी पैसे पीला, कैसा होता है? पीला रंग होता है। क्वेश्चन 27 है आपका, जयपुर के किस शासक के काल को ब्लू पोट्री का स्वर्ण काल कहा जाता है? ब्लू पोट्री का स्वर्ण काल जयपुर के अंदर किस शासक के काल को कहा जाता है? किसको कहा जाता है? सवाई राम सिंह द्वितीय के काल को। ऑप्शन स। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, कठपुतलियों व खिलौनों के निर्माण के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? जयपुर ही है आपका, लेकिन जयपुर में एक जगह है कठपुतली और खिलौनों के लिए प्रसिद्ध है, वो है आपकी बस्सी, बस्सी जयपुर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है आपका, राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त मोहनलाल किस शिल्प से संबंधित है? राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त मोहनलाल किस शिल्प से संबंधित है बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मोलेला से, मोलेला गांव, मोलेला मरण मूर्ति शिल्प से संबंधित है ये। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, समुद्र लहर नाम का लेरिया कहां पर रंगा जाता है? समुद्र लहर नाम का जो लेरिया है वो कहां पर रंगा जाता है? जयपुर के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, चंदन काष्ठ कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध स्थान है। चंदन काष्ठ कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? उदयपुर, बस्सी, जयपुर या बीकानेर? चंदन काष्ठ कलाकृतियों के लिए है आपका जयपुर दोस्तों। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, ऊंट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी क्या कहलाती है? यह बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कहां की प्रसिद्ध है वो भी बताना है, तो मैं पहले बता दूं बीकानेर की प्रसिद्ध है ये। अब बताइए क्या कहलाता है ऊंट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी? उस्ता कला कहलाती है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, पशु पक्षियों के सेट के लिए प्रसिद्ध स्थान। पशु पक्षियों के सेट के लिए प्रसिद्ध, जयपुर गए हैं तो जरूर आपको पता होगा, जयपुर है दोस्तों। ऑप्शन सही यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, ब्लैक पोट्री प्रसिद्ध है। ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? ये कल ही हमारी क्लास जो राजस्थान अध्ययन कक्षा छः से बारह की लगती है हमारे, वो कंप्लीट तो हो चुकी है, उसमें सभी टॉपिक कक्षा छः से बारह तक हमने देख लिए हैं। लेकिन कल कक्षा छः का जो हमारा प्रश्न उत्तर रहा था, प्रश्नोत्तरी, उसके अंदर आया था ब्लैक पोट्री प्रसिद्ध है कहाँ की? कोटा की। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन है थर्टी फाइव, राजस्थान का कौन सा स्थान गलीचू के लिए प्रसिद्ध है? मित्रों अभी और बता दूं, रात नौ बजे कक्षा सात राजस्थान अध्ययन कक्षा छह से बारह की प्रश्नोत्तरी रहेगी, जरूर अटेंड कर लें। तो राजस्थान का कौन सा स्थान है जो गलीचू के लिए प्रसिद्ध है? गलीचू के लिए प्रसिद्ध है आपका जयपुर। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन छत्तीस है, बेवाण कला के लिए कौन सा क्षेत्र है जो प्रसिद्ध है? बेवाण कला के लिए, बेवाण कला के लिए आपका कोटा क्षेत्र। ऑप्शन से सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, स्थान जो मृदा शिल्प के लिए विख्यात है, कुचामन, मोलेला, केथुन या सांगानेर। मृदा शिल्प के लिए कौन सा? मृदा शिल्प, मिट्टी शिल्प, मोलेला है आपका मिट्टी शिल्प के लिए। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, पेपर मेसी कला के लिए प्रसिद्ध स्थान। पेपर मेसी कला के लिए कौन सा है? जयपुर है आपका। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, राजस्थान में लोहे के औजारों के बनाने के लिए कौन सा जिला है जो प्रसिद्ध है आपका? लोहे के औजार बनाने के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? नागौर है। सही है ऑप्शन यहां पे द आपका। क्वेश्चन नंबर चालीस अटेंड कीजिए, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र मलमल के लिए प्रसिद्ध है? मलमल के लिए प्रसिद्ध कौन सा क्षेत्र है? जोधपुर क्षेत्र है। ऑप्शन ब सही। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, तारकसी कला यानी जेवर कहाँ की प्रसिद्ध है? तारकसी कला जेवरों के लिए प्रसिद्ध जगह बताइए मित्रों, कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। तारकसी चांदी से रिलेटेड, नाथ द्वारा प्रसिद्ध है इनमें। सही है ऑप्शन स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, कठपुतलियों का निर्माण मुख्य रूप से होता है। रिपीटेड क्वेश्चन है ये, बस्सी जयपुर में, बस्सी जयपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री अटेंड कीजिए, भोजन रखने व पूजा की थाली रखने के लिए लकड़ी का बना पात्र क्या कहलाता है? भोजन रखने के लिए या लकड़ी रखने के लिए जो पात्र बना होता है इस प्रकार का होता है, यहाँ पर उसके ये लग जाते हैं और इधर भी यहाँ पर लग जाते हैं, ये लकड़ी का बना होता है, इसको क्या कहा जाता है? बाजोट कहा जाता है। ब ऑप्शन यहाँ पे रहेगा सही। क्वेश्चन नंबर चौवालीस आ गया इंपॉर्टेंट, मूर्तिकला के लिए प्रसिद्ध जगह जयपुर। अब बताइए संगमरमर की मूर्तियों में, संगमरमर की मूर्तियां राजस्थान में कहां पर बनती है? कमेंट करके बताइए कहां पर बनती है संगमरमर की मूर्तियां? जयपुर के अंदर। ऑप्शन से सही रहेगा, मूर्तिकला के लिए प्रसिद्ध है जयपुर। क्वेश्चन पैंतालीस, धातु से बनी वस्तुओं पर सोने पर पतले तारों की जड़ाई को कहते हैं। धातु की जो बनी हुई वस्तुएं होती है उनके ऊपर सोने के जो पतले तार होते हैं उनकी जो जड़ाई की जाती है उसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है मित्रों? उसको कहा जाता है मीनाकारी। दस सही है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, कावड़ कला का संबंध किससे है? यह भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। कावड़ किसकी बनी होती है? लकड़ी की। किसकी बनी होती है? लकड़ी की। तो लकड़ी काष्ठ, काष्ठ चित्रण से संबंधित है ये। सही है ऑप्शन ब यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिए, भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया है? किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया गया है मित्रों? सिंपल सा क्वेश्चन है, बता दीजिए। देवनारायण जी की फड़ पर। ऑप्शन ब यहां पे रहेगा सही। क्वेश्चन फोर्टी एट है, जोधपुर में पानी के जस्ते में जस्ते के बर्तन का क्या कहलाते हैं? जस्ते के बनते हैं, पानी के बर्तन बनते हैं, ठंडा पानी रहता है, इनको इनको क्या कहा जाता है यह आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। जोधपुर के ये प्रसिद्ध है, बादले कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बादले इनको कहा जाता है। क्वेश्चन 49 की ओर चलते हैं हम। कुदरत सिंह को किस कला के लिए पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था? कुदरत सिंह है, इनको पद्मश्री दिया गया था, वो दिया गया था मित्रों मीनाकारी के लिए। किसके लिए? मीनाकारी के लिए दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 50 है आपका। जिरोई, बाकला, गंदा किस उद्योग के नाम है? ये किससे रिलेटेड उद्योग है मित्रों? ये जटपट्टी से रिलेटेड उद्योग है। सही ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हैंडलूम मार्क प्रामाणिकता बतलाता है। हैंडलूम मार्क होता है वो किसकी प्रामाणिकता बदलता बताता है? हैंडलूम कपड़ों की। सही ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर 52 है, ब्लू पोट्री को किसने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति दिलाई? आ गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ब्लू पोट्री को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति किसने दिलाई थी? श्री कृपाल सिंह शेखावत ने। श्री कृपाल सिंह शेखावत ने दिलाई थी। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखिए आपका 53 है, सुनहरे धागों से जो कढ़ाई का कार्य किया जाता है उसे कहा जाता है। सुनहरे धागों से जो कढ़ाई का कार्य का किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? तहनिसा, मीनाकारी, जरदोजी या कुंदन कला। बहुत अच्छा और आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न रह सकता है ये एग्जाम में, अभी बता रहा हूं। सुनहरे धागों से कढ़ाई का कार्य किया जाता है उसको जरदोजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जरदोजी। क्वेश्चन नंबर आप 54 में चलिए। जयपुर में ब्लू पोट्री निर्माण की शुरुआत का श्रेय किसे है? जयपुर के अंदर ब्लू पोट्री निर्माण की शुरुआत का श्रेय किसको जाता है मित्रों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जयपुर के अंदर ब्लू पोट्री का शुरुआत है, इसकी शुरुआत का श्रेय किसको जाता है? एक ब्लैक पोट्री है, एक ब्लू पोट्री है। ब्लैक पोट्री कोटा की है, पहले बता दिया था, कंफ्यूज मत हो जाना उस क्वेश्चन में। और यहां पे आपका सही रहेगा महाराजा मानसिंह को, सही है द ऑप्शन. क्वेश्चन नंबर 55 देखिए, किस गांव के कुम्हार मामा जी के घोड़े बनाने के लिए प्रसिद्ध है? तो किस गांव के कुम्हार है जो मामा जी के घोड़े बनाने के लिए प्रसिद्ध है मित्रों? हरजी गांव जालोर के, हरजी गांव जालोर के। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 56 की ओर। जो नगर समुच्चय लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है वह है, जो नगर समुच्चय लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है वो उदयपुर भी है, जयपुर भी है और जोधपुर भी है।
तो सही रहेगा उक्त सभी, ऑप्शन द यहाँ पे। क्वेश्चन 57 है आपका, लकड़ी पर नक्काशी के लिए प्रसिद्ध उड़खा गांव किस जिले में? लकड़ी के ऊपर जो नक्काशी की जाती है उसके लिए प्रसिद्ध है ये उड़खा गांव आपका। और जो उड़खा गांव है ये आपके बाड़मेर जिले में स्थित है। सत्तावन का स ऑप्शन है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 58 है, श्री अब्दुल गफूर खां, इम्तियाज अली तथा अब्दुल रजाक कुरैशी किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? ये सभी के सभी है ना, अब्दुल गफ्फार खां है, इम्तियाज अली है, अब्दुल रजाक है, ये पीतल पर खुदाई में प्रसिद्ध है। पीतल का जो बर्तन होता है उस पर खुदाई के लिए प्रसिद्ध है ये। क्वेश्चन नंबर 59 है, मलीर प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? मलीर प्रिंट बालोतरा बाड़मेर की प्रसिद्ध है। कहाँ की है? बालोतरा बाड़मेर की। क्वेश्चन 60 है, मिट्टी के बने कलात्मक घोड़े क्या कहलाते हैं? मिट्टी के जो कलात्मक घोड़े बनाए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? हीड़, बटेवड़े, घोड़ा बावसी या सोहरिया। मिट्टी के बने कलात्मक घोड़े बावसी कहलाते हैं। घोड़ा बावसी नाम लिख दिया, बावसी इनको कहा जाता है। क्वेश्चन 61 आपकी स्क्रीन पे, काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध स्थान बताइए। काष्ठ कला के लिए, काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है आपका बस्सी गांव जयपुर वाला। छह ऑप्शन इकसठ का सही है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फिर 62 है, जाजम छपाई कहाँ की प्रसिद्ध है? जाजम छपाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सीधा क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। कहाँ की है? आकोला चित्तौड़गढ़ की। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन है 63, सोप स्टोन को तराश कर मिट्टी के खिलौने किस स्थान पर बनाए जाते हैं? जो सोप स्टोन है उसको तराशा जाता है, फिर मिट्टी के खिलौने बनाए जाते हैं, वो कहां पर बनाए जाते हैं? गलिया को डूंगरपुर के अंदर। तो 63 का सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 64 है, पिछवाई संबंधित है, तो बताइए पिछवाई कहां की है? नाथ द्वारा की। सही ऑप्शन चौसठ का सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 65 है, जयपुर मीनाकारी का एक प्रसिद्ध स्थल है, इस कला को यहां लाने का श्रेय किनको है? तो मीनाकारी जयपुर कौन लेकर आए थे? मान सिंह प्रथम लेकर आए थे। 65 का ऑप्शन बी सही रहेगा। क्वेश्चन 66 है, पद्मश्री मेषराज सोनी को किस क्षेत्र में पहचान है? पद्मश्री मेषराज सोनी की किस क्षेत्र में पहचान है दोस्तों? किसमें? थेवा कला के अंदर। सही रहेगा ऑप्शन सही यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 67 है, बस्सी की काष्ठ कला के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? बस्सी जयपुर के अंदर जो काष्ठ कला है उसके जन्मदाता कौन माने जाते हैं? प्रभात जी सुथार। कौन माने जाते हैं? प्रभात जी सुथार। 67 ऑप्शन द सही रहेगा। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 68 देखिए मित्रों, क्या कहा गया है कि सोने एवं प्लेटिनम के जो आभूषण है उनके ऊपर रत्नों की जो जड़ाई होती है उसको कहा जाता है कुंदन कला। थेवा कला किसको कहते हैं? यह भी तो क्वेश्चन बन सकता है। थेवा कला कहते हैं जो कांच के, कांच पर जो बारीक सोने की नक्काशी की जाती है उसको कहा जाता है थेवा कला। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। क्वेश्चन है 69 आपका, हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई। हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना कहां पर की गई? सांगानेर के अंदर। 69 ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर 70 देखिए, राजस्थान में कोप्तागिरी के काम के लिए कौन से शहर है जो प्रसिद्ध है? राजस्थान के अंदर कोप्तागिरी के काम के लिए कौन से शहर है प्रसिद्ध? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। कौन से शहर है? अलवर व जयपुर प्रसिद्ध है दोस्तों। तो यहां पे आपका सही रहेगा 70 का ब ऑप्शन। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 है, भरत सूप हुरमजी आरी किससे संबंधित है? ये ये सभी संबंधित है आपके कढ़ाई व पेच वर्क से। किससे हैं? कढ़ाई व पेच पेच वर्क से दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, राजस्थान के कोटा और बारां जिले में बनाई जाने वाली चुंदड़ी का कार्य प्रकार का है? हाथ की कढ़ाई, पोट्री का निर्माण, टाई व डाई या पेंटिंग। राजस्थान के कोटा और बारां जिले के अंदर जो चुंदड़ी बनाई जाती है जिसका प्रकार है, किस प्रकार की होती है वो? हाथ की कढ़ाई होती है वो। ऑप्शन यहाँ पे बेहतर का ऐसा ही है। क्वेश्चन नंबर 73 देखिए, पीतल के बर्तनों पर की जाने वाली प्रसिद्ध मुरादाबादी कला कहाँ की प्रसिद्ध है? जो पीतल के बर्तन होते हैं उनके ऊपर जो मुरादाबादी कला है वो कहाँ की प्रसिद्ध है मित्रों? ये प्रसिद्ध है आपके जयपुर की। 73 ऑप्शन है यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन 74 बेवाण है, तो बता दीजिए बेवाण क्या है दोस्तों? बेवाण होते हैं लकड़ी के बने देव विमान। क्या होते हैं? लकड़ी के बने देव विमान। 74 में ऑप्शन एस सही है। क्वेश्चन नंबर 75 अटेंड कीजिए। राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्रों में छोटी चीजों को रखने के लिए बनाई गई महलनुमा आकृति कहलाती है। क्या कहलाती है? बटेवड़े, हीड़, घोड़ाबाउसी या व्हील? व्हील कहलाती है वो। सही है आपका ऑप्शन द यहाँ पे।
क्वेश्चन नंबर है आपका सिक्सटी सेवेंटी सिक्स, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कृपाल सिंह शेखावत किस कला के कलाकार थे? किसके कलाकार थे ये? ब्लू पोट्री के। सही है, सेवेंटी सिक्स का यहाँ पे ऑप्शंस है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, राजस्थान का मोलेला गांव किस हस्तकला के लिए प्रसिद्ध है? यह अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। राजस्थान का जो मोलेला गांव है वो किसके लिए है मित्रों? मोलेला गांव किसके लिए? टेराकोटा के लिए। ये टेराकोटा क्या होती है? मिट्टी से मूर्तियां व विभिन्न जो सजावटी सामान तैयार किए जब किए करके उनको पकाया जाता है उसी को टेराकोटा कहा जाता है। इसके अंतर्गत आपका मोलेला गांव है जो ब्यावर सॉरी नाथद्वारा के नज़दीक है, वो प्रसिद्ध है। अलवर व बाड़मेर के अंदर भी टेराकोटा से वस्तुएं बनाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, मारवाड़ में दामणी क्या था? मारवाड़ में दामणी है ये क्या था दोस्तों? ये भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। दामणी वेशभूषाएं पढ़ी है आपने राजस्थान की, वहां पर आ जाएगा। ओढ़नी का एक प्रकार है ये। सेवेंटी एट का ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सेवेंटी नाइन है, राजस्थान में लाख उद्योग का प्रमुख केंद्र है। राजस्थान के अंदर जो लाख उद्योग है इसका प्रमुख केंद्र कहां पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। लाख उद्योग का प्रमुख केंद्र जोधपुर, पाली, जयपुर, उदयपुर, पाली, टोंक, दौसा, टोंक। बता दीजिए मित्रों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए देखते हैं। जयपुर, उदयपुर और जोधपुर ये रहेगा सही, तीनों जगह लाख के आभूषणों के लिए ये तीनों जगह ही प्रसिद्ध है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथ से कागज निर्माण का कार्य कहाँ किया जाता है? हाथ से कागज निर्माण का कार्य कहाँ पर होता है? जयपुर के सांगानेर में होता है ये। एटी में आपका ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है एटी वन, किस महापुरुष की फड़ को अमेरिका में बांचकर मारवाड़ का भोपा रामलाल व भोपण पतासी प्रसिद्ध हुए हैं? तो किस महापुरुष की फड़ को अमेरिका में बांचकर मारवाड़ का भोपा रामलाल व भोपण पतासी प्रसिद्ध हुए दोस्तों? ये भी अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, अमिताभ बच्चन की फड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागजी टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध है। जो कागजी टेराकोटा है उसके लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? अलवर प्रसिद्ध है आपका। द ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन 83 देखिए, थेवा कला के प्रथम थेवा शिल्पकार कौन थे? थेवा कला के प्रथम थेवा शिल्पकार, कांच पर बारीक सोने की नक्काशी का काम करने वाले प्रथम शिल्पकार कौन थे मित्रों? कौन थे? नाथूराम सोनी थे। 83 में ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर 84 है, राजसिकों की स्थापना कब की गई? 3 जून 1961 को की गई। और अंतिम क्वेश्चन, मांगीलाल मिस्त्री किस कला में निपुण है?
मांगीलाल मिस्त्री किस कला के अंदर निपुण है? कावड़ कला के अंदर। 85 द ऑप्शन सही रहेगा। तो ये थे राजस्थान की हस्तकला से रिलेटेड। सभी मित्रों से अनुरोध, रात 9 बजे आज होने वाली क्लास कक्षा सेवन आरबीएसई प्लस एनसीईआरटी बेस पर जो कक्षा सेवन के प्रश्न उत्तर रहेंगे वो जरूर अटेंड करें। सभी साथी रात 9 बजे लाइव आ जाएं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।